देखिए, सिंचाई तो शाम के समय करें तो ज़्यादा अच्छा होगा और जितनी हल्की सिंचाई करें वो उतना अच्छा होगा। और दूसरे, जैसे आपने समस्याएँ पूछा तो उसमें खरपतवार एक प्रमुख समस्या आ सकती है और कीड़े मकोड़े बीमारी भी कई बार हमारे उसमें खेत में आ जाते हैं। अगर खरपतवार आते हैं तो उनको कोशिश करनी चाहिए कि हाथ द्वारा उनको हम बाहर निकाल के फेंक दें और दूसरे आप रसायनों द्वारा भी इसका नियंत्रण कर सकते हैं। जैसे ब्यूटाक्लोर दवाई आती है 50 EC, इसकी एक एक सौ बीस मिलीलीटर मात्रा लगभग 60 से 70 लीटर पानी में आप इसको घोल लें। 60 लीटर पानी बहुत होगा और घोलने के बाद इसका रोप जो बुआई की है, बुआई के तीन या चार दिन के अंदर अंदर उसका आप छिड़काव कर दें, आपके अधिकतर खरपतवार मर जाएंगे इससे। दूसरे कई बार छोटे मोटे कीड़े मकोड़े भी आ जाते हैं जो पत्तों को खा सकते हैं, उनसे नुकसान हो सकता है। उसके लिए उपचार है क्लोरो क्लोरपायरीफास नाम की दवाई आती है, इसकी दो मिलीलीटर मात्रा प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बना लें और ये 80 लीटर घोल 1000 वर्ग मीटर क्षेत्र के लिए पर्याप्त होगा, तो आपके कीड़े मकोड़े भी मर जाएंगे। दूसरा, कई बार नर्सरी हमारी जैसे कुछ किसान भाइयों ने लगा ली होगी, पीली हो रही होगी, क्योंकि शुरू में मान लो यूरिया नहीं दिया, डीएपी नहीं दिया या गोबर की खाद नहीं डाली तो पीली हो सकती है। उस दशा में आप कोशिश करें कि 6 से 8 किलोग्राम यूरिया प्रति 1000 वर्ग मीटर क्षेत्रफल में जो है आप उसको छिड़क दें तो नर्सरी का जो पीलापन है वो दूर हो जाता है। कई बार पीलापन यूरिया डालने के बावजूद भी दूर नहीं होता और वो नर्सरी हमारी पीली बनी रहती है। कई बार पत्ते सफ़ेद हो जाते हैं और नर्सरी की बढ़वार भी रुक जाती है। उस दशा में हम मान सकते हैं कि उसमें आयरन की या लोहे की कमी आ सकती है। तो लोहे की कमी से बचने के लिए पहले तो ज़रूरी है कि खेत में लगातार हल्का पानी आप उसमें रखें तो आयरन की या लोहे की कमी दूर हो सकती है। फिर भी रहती है तो आप आयरन सल्फेट का दशमलव पाँच प्रतिशत का घोल बना लें और चूने का इसका आधा यानी दशमलव दो पाँच प्रतिशत का घोल बना लें और ये करीब साठ सत्तर लीटर घोल बना के आप प्रति एक हज़ार वर्ग मीटर क्षेत्र में।